नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। नौ दिन लग गए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चिंता करने के लिए कि 41 भारतीय नागरिक जो उत्तराखंड में एक सुरंग में फंसे हुए हैं, सुबह शाम जो उनकी जान सांसत में है, उनकी परवाह करने के लिए नौ दिन इंतजार किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। शायद वे इंतजार कर रहे थे कि भारत वर्ल्ड क्रिकेट कप जीत ले और उसके बाद अगर उन्हें मौका मिले सेलिब्रेशन से बाहर आके, तब वे परवाह करें कि ये जो मजदूर हैं, जो उन्हीं की सरकार की योजना के में जो लापरवाही हुई, जिसका वे शिकार हुए हैं, उनके बारे में चिंता करें। और आप देखिए कि किस तरह से माहौल बदलता है, किस तरह से खबरें खेल ली जाती हैं। ब्रेकिंग न्यूज तमाम मीडिया घरानों में अचानक ही चलने लगती है, सबको चिंता होने लगती है कि ये 41 मजदूर कैसे बचाए जाएंगे। सब लोग भूल जाते हैं कि ये पूरा स्ट्रगल चल रहा है 12 नवंबर से। 12 नवंबर से ये मजदूर फंसे हुए हैं और अभी तक यानी 20 नवंबर तक इन्हें बचाने के लिए कोई रूट मैप, कोई पुख्ता तैयारी अभी तक नजर नहीं आ रही। खबरें बस ये चल रही हैं कि अंतर्राष्ट्रीय विशेषज्ञ आ गए हैं, इंटरनेशनल टनलिंग एसोसिएशन के हेड आ चुके हैं और देश विदेश से तमाम तरह की मशीनें आ चुकी हैं। और इस बीच जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फोन करते हैं और उनके फोन के इर्द-गिर्द सारी खबरें चलती हैं, वह बताता है कि आखिर भारतीय मीडिया हो या भारतीय तंत्र, उसे चिंता आती है तो चिंता आने के लिए बहुत जरूरी है प्रधानमंत्री का सक्रिय होना। दोस्तों, ये तस्वीर देखिए, यह फाइनल कप जब भारत ने हारा, उसके बाद जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंच पर पहुंचे तो किस तरह से हाथ हिला हिलाकर लोगों का वह अभिवादन और स्वागत कर रहे हैं। इस समय तक शायद भारतीय मीडिया सहित देश के प्रधानमंत्री के जहन में, उनकी चिंता में बिल्कुल नहीं था कि देश के एक हिस्से में 41 मजदूर जीने और मरने के बीच फंसे हुए हैं। और इसके बाद जब अगले दिन प्रधानमंत्री फोन करते हैं, बात होती है, तो जैसे मास्टर के इशारे का इंतजार कर रहा है मीडिया, वह तुरंत ब्रेकिंग न्यूज चलाता है और बताने की कोशिश करता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दरअसल किस तरह से फिक्रमंद हैं। ये अचानक ही जब मोदी जी का फोन जाता है उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी को, उसके बाद मीडिया की कवरेज किस तरह से बदलती है और मीडिया इस बात पर बैटिंग करना शुरू कर देता है कि दरअसल मोदी जी चूंकि फिक्रमंद हैं, इसलिए देश विदेश से आधुनिक तकनीक मंगाई जा रही है, क्या कुछ किया जा रहा है, इस सब के बारे में डिटेल कवरेज होनी शुरू होती है। लेकिन 12 नवंबर से लेकर 20 नवंबर के बीच आपको इस तरह की ना कवरेज दिखाई देती है, ना इस तरह की चिंता दिखाई देती है। इसकी वजह हम सब जानते हैं कि क्या है। और इस बीच एक और बड़ी खबर आती है। वह खबर है कि वहां पर लाल कालीन बिछाया जा रहा है। जी हां, जिस टनल में, जिस जगह पर 41 मजदूर फंसे हुए हैं और हम सब सोच सकते हैं कि 9 दिन तक इस अंधेरी सुरंग में फंसने का मतलब क्या होता है। सब जानते हैं किस तरह से हवा, पानी, खाने सबसे महरूम है ये जिंदगियां, किस मेंटल स्टेट में होंगी, इसका अंदाजा लगाकर भी सिहरन होती है। लेकिन देखिए, ये जो तंत्र है ये कितना संवेदनशील है, जबरदस्त सेंसिटिविटी है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी जी पहुंचते हैं यहां पर और देखिए लाल कालीन, रेड कारपेट बिछ जाता है। और तो और भाजपा के कार्यकर्ता फूल माला और फूलों से उनका स्वागत करते हैं, मानो कोई सेलिब्रेशन का मौका है। ऐसा लगता है कि हर तरफ जश्न की तैयारी है। देख के लगता ही नहीं, और शायद आप भी अगर ये वीडियो देख रहे हैं, ये तस्वीरें देख रहे हैं, तो यह अंदाजा करना मुश्किल है कि ये तमाम लोग जो यहां जुटे हैं, दरअसल यह जुटे हैं कि 41 जिंदगियों को बचाया कैसे जाए। और यहां जिम्मेदारी इस सरकार की है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि यह जो टनल बन रही है, जो टनल गिरी है, जिसके ऊपर लैंडस्लाइड हुआ है, यह किस परियोजना का हिस्सा है? चार धाम परियोजना का हिस्सा है। 2016 में इसे हरी झंडी दी थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। और चारों धाम को जोड़ने वाली यह योजना, जिसके तहत तकरीबन 890 किलोमीटर लंबी सड़क बननी है, सड़क चौड़ी सड़क बननी है, जिसे लेकर हम सब लगातार खबरें करते रहे हैं कि यह सड़क जिस तरह से बनाई जा रही है यह जानलेवा होगी। और देखिए जिस तरह की खबरें आ रही हैं वह बता रही हैं कि जो तमाम चिंताएं थीं वह कितनी वाजिब थी। और ध्यान से देखिए इस नक्शे को भी, ये जो टनल बनी है, जो टनल गिरी है, ये 4.5 किलोमीटर लंबी टनल, इसमें जो एस्केप रूट नक्शे में था वह एस्केप रूट बनाया ही नहीं गया।
और ऐसे में मेरा मन कर रहा है कि सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के उन जजों को भी याद दिलाया जाए जिन्होंने 14 दिसंबर 2021 में इस परियोजना को हरी झंडी दी थी। तमाम इफ एंड बट्स लगाए थे कि यह भी होना चाहिए, वह भी होना चाहिए, लेकिन सड़क बननी चाहिए। और वह भी तब जब इसी साल, जी हाँ 2021 में ही तपोवन में 7 फरवरी को भीषण दुर्घटना हुई थी। इसी तरह की एक टनल थी जो गिर गई थी, जिसमें 204 मजदूर इंजीनियर मारे गए थे। यह था हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के लिए 12 किलोमीटर लंबी जो सुरंग बननी थी उसका मामला था। सवाल सिर्फ यह नहीं है कि दोनों परियोजनाएँ अलग-अलग थीं, सवाल यह है कि यह पहाड़ एक ही है। हिमालय को लेकर जिस तरह की आशंकाएँ हैं कि जिस तरह का विकास यहाँ पर चलाया जा रहा है, जिसे लेकर अनगिनत एक्सपर्ट्स लगातार कह रहे थे कि इस तरह का विकास, इस तरह की सड़कें, इस तरह की सुरंगें, इस तरह के विस्फोट इस पूरे इलाके के लिए मृत्यु की घंटी हो सकते हैं। तकरीबन वे सारी आशंकाएँ साबित हो रही हैं सही। मिसाल के तौर पर 2 नवंबर को भी यह सड़क बंद रही दो दिन के लिए। न बारिश थी, कुछ भी नहीं था, लेकिन भीषण लैंडस्लाइड हुआ। यह सब कुछ होता है, लेकिन मोदी जी के जो मंत्री हैं नितिन गडकरी जी, वह इस इलाके में आते हैं, लाल कालीन बिछता है, स्वागत होता है फूलों से, वह संबोधित करते हैं मीडिया को और चले जाते हैं। ये जो संवेदनहीनता है, जब लोग फंसे हैं, जीने और मरने के बीच फंसे हुए लोग सिर्फ और सिर्फ गलत नीतियों की वजह से, गलत तैयारी की वजह से, ऐसे में यह सब कुछ होना कितना दर्दनाक और डरावना है। दोस्तों, यह पूरा का पूरा जो घटनाक्रम है, ये कई बहुत गंभीर सवाल उठाता है। कितने मजदूर इस सुरंग के भीतर थे या भीतर हैं, इसे लेकर भी सिस्टम को जानकारी आधी अधूरी रही। पहले 35, 36 मजदूरों की बात थी और बहुत दिनों तक फिर 40 मजदूरों का ही नाम चलता रहा। बाद में मजदूर 41 हुए। यानी इस सिस्टम को यह भी पता नहीं कि कितने लोगों को उसने अंदर भेजा है। और हम सब जानते हैं कि जिस तरह से यहाँ पर झारखंड, बिहार और अन्य राज्यों से लोग आए हुए हैं जो मजदूर हैं, उन्हें बचाने के लिए जिस तरह के उपक्रम होने चाहिए थे, वह आधे अधूरे या यूँ कहिए कि बहुत बेमन से किए गए काम हैं। आज आठ नौ दिन बीतने के बाद यह योजना बन रही है कि ऊपर से ड्रिलिंग होगी और उसके साथ साथ जो दूसरा काम हो रहा है वो और खतरनाक है। यहाँ पर भूखा नाग का एक मंदिर था, जिस मंदिर को गिराकर यह सुरंग बनाई गई और उसके बाद उस समय जब विरोध था तब इसे संज्ञान में नहीं लिया, फिर आनन फानन यह मंदिर खड़ा किया गया बगल में, जिसमें पूजा अर्चना शुरू की गई। और तो और देखिए, मोदी जी फोन करते हैं धामी जी को और यहाँ पर दिल्ली में उनके नेता पहुँच जाते हैं मंदिर में, हनुमान मंदिर में हवन कीर्तन करने। ये जो सारा ड्रामा है, ये जो सारा स्पेक्ट्रम है कि अब हमें चिंता करनी है और कवरेज भी हमें ही खानी है, यह बताता है कि दरअसल चिंता यहाँ मजदूरों को बचाने की नहीं, चिंता कुछ और है। इसी बीच दोस्तों, हम सबको याद है कि जिन पाँच राज्यों की विधानसभा का चुनाव होना है, उसमें दो राज्यों में अभी वोटिंग बाकी है, राजस्थान और तेलंगाना। और इन दोनों राज्यों में भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से खुलेआम नफरत का कार्ड खेल रही है, हिंदू मुसलमान का कार्ड खेल रही है, वह बता रहा है कि उसके पास दरअसल यही एक ब्रह्मास्त्र है। ध्यान से देखिए ये छोटे-छोटे वीडियो, इनके स्क्रीनशॉट, जिसमें राजस्थान में बड़े पैमाने पर शुरुआत हो गई है किस तरह से हिंदू मुसलमान के बीच वैमनस्य बढ़ाया जाए। इसे लीड तो, इसका नेतृत्व तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करते हैं, लेकिन बाकी तमाम नेता, जिसमें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं, असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा हैं, ये सारे के सारे लोग उदयपुर में जो घटना हुई थी, कन्हैया लाल की जो मर्डर हुआ था, उसे सेंटर में रखते हैं। जानबूझ के सेंटर में रखा जा रहा है और यह बताया जा रहा है बार-बार कि सिर्फ और सिर्फ हिंदू मुसलमान के बीच वैमनस्य पैदा करके इस तरह की राजनीति आगे बढ़ सकती है। और वह बार-बार इसका जिक्र करके यह भी बताना चाहते हैं, या यूँ कहिए कि मतदाताओं से यह भुलाना चाहते हैं कि इस घटना में, इस घटना का एक सिरा उस समय भी भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा था।
हत्यारों का जो कनेक्ट था भारतीय जनता पार्टी से, वह पब्लिक डोमेन में आया था। सवाल सिर्फ यही नहीं है, सवाल सिर्फ ये भी है कि आखिर क्या वजह है कि इन चुनाव में राजस्थान में एक के बाद एक तमाम नेता, चाहे तिजारा से जो भाजपा नेता हैं बालकनाथ, वह भी इसी तरह की नफरत की बात करते हैं। यहां मैं जानबूझ के जिक्र कर रही हूं बालकनाथ योगी का, क्योंकि वह एक नया मॉडल पेश कर रहे हैं भाजपा की राजस्थान लीडरशिप का। वह सिर्फ और सिर्फ नफरत परोस रहे हैं। और देखिए भाजपा के यह नेता जो अजमेर में खड़े होकर कभी आंख फोड़ने की बात करते हैं, कभी हाथ पैर काटने की बात करते हैं। ये जो सारे चेहरे हैं या ये जो सारी बातें हैं, यह एक बात बता रही हैं कि भारतीय जनता पार्टी के लिए इस समय सबसे बड़ा एजेंडा यही है। और यह महज इत्तेफाक नहीं है कि देश के गृह मंत्री जब तेलंगाना में पहुंचते हैं तो वो कहते हैं कि आप यहां भाजपा की सरकार बना दीजिए तो हम सबको फ्री में रामलला के दर्शन अयोध्या में कराएंगे। यानी इन चुनाव में अब भारतीय जनता पार्टी के पास एजेंडा सिर्फ एक है, नफरत, नफरत और नफरत। दोस्तों, वर्ल्ड कप क्रिकेट मैच, इसकी अनगिनत तस्वीरें आपने देखी, तमाम तरह के खुशी और आंसू से भीगे हुए पल आपने देखे। इसकी सबसे बड़ी तस्वीर मेरे लिए और हम तमाम लोगों के लिए यह है, यह है PyjamaMan, जो ऑस्ट्रेलियाई नागरिक हैं, नाम है जॉनसन वैन, टिकटॉकर हैं। और देखिए यह नौजवान किस तेजी से भागते हैं वर्ल्ड कप में जब भारत बैटिंग कर रहा है, और पूरी जान लगाकर पहुंच ही जाते हैं विराट कोहली के पास। यह मैसेज जो देना चाहते थे वह देशी नहीं पूरी दुनिया में गया। यह सबसे ज्यादा वायरल फोटो और वीडियो है। यह फिलिस्तीन के पक्ष में उतरे हैं और ऐसे समय फिलिस्तीन के पक्ष में उतरे हैं। इनकी जो टी शर्ट है उस पर लिखा हुआ है कि फिलिस्तीन में बम बरसाना बंद करो, फिलिस्तीन को आजाद करो। यह जो इंटरनेशनल मैसेज दिया है इस नौजवान ने, PyjamaMan ने, वह दरअसल हिम्मत बढ़ाता है, क्योंकि सिर्फ यही नहीं पूरी दुनिया में फिलिस्तीन के पक्ष में प्रदर्शन हो रहे हैं, मार्च हो रहे हैं, और ऐसे में एक अहम इवेंट में अपनी जान को जोखिम में डालकर पूरी स्पीड से दौड़ जाना और बताना कि भारत में, भारत में जो मैच है नरेंद्र मोदी स्टेडियम में जो मैच है उसकी भी सबसे बड़ी तस्वीर यह PyjamaMan फिलिस्तीन के पक्ष में इजराइल के खिलाफ बना देता है और निश्चित तौर पर इन्हें हमारा सलाम बनता है। शुक्रिया।